दिनली एम्स ने भी इस दावे की सच्चाई परखने के लिए पूरी रिपोर्ट मांगी है दो बंगला पान डंधल सहे दो लहसुन की कली पांच ग्राम अद्रक और थोड़ी सी शहर हर घर में यह आसानी समझ जाते है सागर की वैद वी इन जोशी का दावा है कि इनने बनाई जो दवा है तो दिल के बड़े से बड़े लौकेश को महस पांच से दस दिन में ठीक कर देगी बी इन सोनी का कहना है कि सबसे पहले उन्होंने खुद पर इसका प्रयोग किया और जब वो पूरी तरह ठीक हो गए तो दूसरे मरीजों को दावा देना शिरू कर देगी मरीजों में डॉक्टर भी शामें वैज बी इन सोनी के मतावेगे इस दवा को बनाना भी बहुत आसान है दो बंगला पांग डंठर सहर दो लहसून की करे पांच ग्राम अदरब को पत्थर पर पीस ले पीसने के बाद रस को काच या चिनी के बर्तम में निकाले निकालने के बाद रस में दो चम्मच शहर में ला और इस रस को 45 मिनिट में धिरे-धिरे उबली से चान ले इस दवा को एक बार में नहीं पीना है और इसे खाने के एक घंटे तक कुछ भी खाना देना रही पाबाजी के पास मुष्टे ज़गाई चमस्ता पास में अपने ज़गाई तो शाच्छी कुझा हुए उस दवाई के में पंजा दिन थी थी पंदर दिन के बाद में सौ मीटें ही नहीं चल पाथा था करीब दवाई जाने के यह से गेड़ मेहने के बाद देल बेट फुरीन का तूर्टूर निकला था उसमें में द्वारका जेश पिर आपका सुन्ना राहिस्थान यूपी फिर अपना गोंते हुए वहाँ पहुचा था आपने व्याश्नों देगी के पुई चड़ाज मेंने पैदल प्यार की दूर्टूर भाकिस आया जिन मरीजों ने वैस बी एंग सोनी का नुस्का अपनाया वो इसे हार्ट के ब्लॉकिश का राम बार पुबाय बदाते हैं डाक्टर ने कहा था कि आप कुछ एंसी थेरेपी टीजिए ये दवाई सरू कीजिए आप एंडियोग्रापी और करा लेजिए तो उसके बाद मैं जैसे ही मुझे सोनी जी की दवाई का मालू पड़ा तो मैं इनके पास किया थे जो ने इस दवाई के लिए सज़ेश्ट किया आज मुझे ये दवाई देते हैं तो साथ दिन में डेव आएगे सांस भरना कम होई गए और अब मैं बहुत ही पेदल चलने और अब गुलावास रमाता जता रहता हूं तो जी जैसी दुमलाता थी तो उनने का इसको पांत दिन बड़ता हूं खतम होगे मैं चलता हूं पिलता हूं महुत काम करता हूं और में शस्ते बाद दिए कि मिरे दिमाग में ये बाद नहीं है कि मैं पीमार लेकिन ये दवा एक सो एक पटन सही है इसमें पूर दूमत नहीं है यो विसका भी सिवन करेगा त्रूंत लाज मिलेगा गरीज सौ मरीज इस दिवसी दवा से आराम पा चुके अब दिल्ली एंसली भी वैद बीम सोनी से पूरी रिपोर्ट मागी ताकि इस दावे की सच्चाई पता की जा सके अगर जांस में दावा सही साविद हुआ तो इन उसका किसी वादान से गम नहीं होगा